दोस्तों IPL के पंद्रह सालों के इतिहास में एक से एक बल्लेबाजों ने इस लीग में हिस्सा लिया है, जिनमें से कुछ बल्लेबाजों ने बेहद ही ऐतिहासिक पारी खेली और कई शतक लगाए। इनमें से कुछ पारियां ऐसी रही जिनमें छक्कों की बरसात देखने को मिली और दर्शकों को खूब आनंद मिला। इस वीडियो में आज हम आपको IPL इतिहास में एक पारी में सबसे ज्यादा छक्के लगाने वाले टॉप पांच बल्लेबाजों के बारे में बताएंगे और ये भी बताएंगे कि उन्होंने यह पारी कब और किसके खिलाफ खेली थी। तो चलिए जानते हैं। AB de Villiers. AB de Villiers ने साल दो हज़ार सोलह में खेले गए IPL के नौवें सीजन में गुजरात लॉयंस के खिलाफ धमाकेदार शतकीय पारी खेली थी। चौदह मई को बेंगलुरु में खेले गए मुकाबले में डिविलियर्स ने गुजरात लॉयंस के खिलाफ बावन गेंदों पर एक सौ उनतीस रनों की not out पारी खेली थी। डिविलियर्स ने अपनी इस पारी में बारह छक्के और दस चौके लगाए थे। डिविलियर्स की टीम आर सी बी ने पहले बल्लेबाजी करते हुए बीस ओवर में तीन विकेट के नुकसान पर दो सौ अड़तालीस रन बनाए और गुजरात लॉयंस को जीत के लिए दो सौ उनचास रनों का लक्ष्य दिया। इसके जवाब में गुजरात की पूरी टीम अठारह पॉइंट चार ओवर में सिर्फ एक सौ चार रन बनाकर ऑल आउट हो गई थी और आर सी बी ने यह मैच एक सौ चवालीस रनों से जीत लिया था। क्रिस गेल। IPL के सबसे खतरनाक बल्लेबाजों में से एक क्रिस गेल ने साल दो हज़ार पंद्रह में खेले गए IPL के आठवें सीजन में अपने IPL करियर का पांचवा शतक जड़ा था। छह मई को खेले गए मैच में क्रिस गेल ने आर सी बी के लिए खेलते हुए ओपनिंग की और किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ सत्तावन गेंदों पर एक सौ सत्रह रनों की शानदार पारी खेली थी। गेल की इस पारी में बारह छक्के और सात चौके भी शामिल थे। गेल के इस धमाकेदार शतक की बदौलत आर सी बी ने पहले बल्लेबाजी करते हुए बीस ओवर में तीन विकेट के नुकसान पर दो सौ छब्बीस रन बनाए थे, जिसके जवाब में किंग्स इलेवन पंजाब की पूरी टीम तेरह पॉइंट चार ओवर में सिर्फ अट्ठासी रनों पर ढेर हो गई थी। आर सी बी ने इस मैच में एक सौ अड़तीस रनों के बड़े अंतर से जीत दर्ज की थी। क्रिस गेल साल दो हज़ार बारह में खेले गए IPL के पांचवें सीजन में आर सी बी के आतिशबाज बैट्समैन क्रिस गेल ने दिल्ली डेयरडेविल्स के खिलाफ बासठ गेंदों पर एक सौ अट्ठाईस रनों की नाबाद पारी खेली थी। गेल ने अपनी इस पारी में तेरह छक्के और सात चौके लगाए थे। पहले बल्लेबाजी करते हुए आर सी बी ने क्रिस गेल की ताबड़तोड़ पारी की बदौलत बीस ओवर में एक विकेट के नुकसान पर दो सौ पंद्रह रनों का स्कोर खड़ा कर दिया था, जिसके जवाब में दिल्ली डेयरडेविल्स बीस ओवर में नौ विकेट के नुकसान पर एक सौ चौरानवे रन बना सकी थी और इक्कीस रनों से यह मैच हार गई थी। Brendon McCullum. Kolkata Knight Riders के सलामी बल्लेबाज ब्रेंडन मैककुलम ने साल दो हज़ार आठ में खेले गए IPL के पहले सीजन में आर सी बी के खिलाफ तिहत्तर गेंदों पर एक सौ अट्ठावन रनों की नाबाद पारी खेली थी। मैकुलम ने अपनी इस पारी में तेरह गगनचुंबी छक्के और दस चौके लगाए थे। मैकुलम की इस ऐतिहासिक शतकीय पारी की बदौलत के के आर ने पहले बल्लेबाजी करते हुए बीस ओवर में तीन विकेट के नुकसान पर दो सौ बाईस रनों का स्कोर खड़ा कर दिया था, जिसके जवाब में आर सी बी पंद्रह पॉइंट एक ओवर में सिर्फ बयासी रन बनाकर सिमट गई थी और के के आर ने एक सौ चालीस रनों की बड़ी जीत दर्ज की थी। क्रिस गेल। IPL इतिहास की एक पारी में सबसे ज्यादा छक्के लगाने का रिकॉर्ड क्रिस गेल के नाम दर्ज है। आर सी बी के तूफानी बल्लेबाज क्रिस गेल ने साल दो हज़ार तेरह में खेले गए IPL के छठे सीजन में अपने IPL करियर का चौथा शतक जड़ा था, क्योंकि गेल ने इस सेंचुरी के साथ ही IPL के इतिहास की सबसे बड़ी पारी भी खेली थी। तेईस अप्रैल को खेले गए इस मुकाबले में क्रिस गेल ने आर सी बी के लिए खेलते हुए पुणे वॉरियर्स इंडिया के खिलाफ छियासठ गेंदों पर नाबाद एक सौ पिछहत्तर रनों की पारी खेली थी। गेल की इस ऐतिहासिक पारी में सत्रह तूफानी छक्के और तेरह चौके भी शामिल थे, जिसके जवाब में पुणे वॉरियर्स इंडिया को एक सौ तीस रनों से हार मिली थी।